आरजुन और कर्ण में दौनों स्रेष्ठ कौन हैं? आरजुन और कर्ण का जब युद्ध हू रहा था तो आरजुन कर्ण के रथ पर बान मारते थे तो आरजुन के बान से कर्ण का रथ 21 हाथ पीछे जाता था और जब कर्ण बान मारते थे तो आरजुन का रथ केवल तीन अंगुल पीछे जाता था अंली तीन अंगुल जब कर्ण बान मारते थे अरजुन के रथ पर और कर्ण के बानों से अरजुन का रथ तीन अंगुल पीछे जाता तब भगवान स्री कृष्ण कहते वाह करण वाह और जब अरजुन वाण मारता तो साथ हाँच पीछे चला जाता तब भगवान नहीं कहते वाह अरजुन वाह तो अरजुन ने कनया से का प्रभू आप मेरी तरफ हो की करण की तरफ भगवान बोले क्यों बोले मैं बान मारता हूं तो करण का रच 21 आहाज पीछे जाता है और वो बान मारता है तो मेरा रच केवल तीन अंगुल पीछे जाता है और जब तीन अंगुल पीछे जाए तो आप कहते हैं वाह करन वाह तब भगवान ने कहा अरजुन ये वता कि तेरे रथ में कौन बैठा है अरजुन ने कहा प्रभू आप बैठे भगवान ने कहा मुझे जानता है हाँ आप ब्रमान नायक हो भगवान कृष्ण ने कहा अरजुन मैं अपने उंगली रख रहा हूँ ये रखी उंगली भगवान ने अपने उंगली रख दी रथ पर कहा अरजुन पूरी ताकत लगा के मेरी उंगली हिलाओ अरजुन ने पूरी ताकत लगा दी पर उंगली टसकी मस नहीं हुई भगवान ने कहा अर्जुन मैं भगवान हूँ जिसके रौम रौम में ब्रह्मान लटक रहे हैं मैं खड़ा हो जाऊँ तो इस संसार में किसी योद्धा में ताकत नहीं कि वो मुझे एक इंच पीछे कर सके पर मैं तुम्हारे रत में बैठा हूँ और फिर भी करण ने तुम्हारे रत को तीन अंगल पीछे किया है और करण के रत में तो कोई है ही नहीं करण के सिवा तो तुम साथ हाथ पीछे कर रहे हो तो क्या बड़ी बात है तुमारे रथ में हनुमान जी बैठे हैं ध्वजा पर मैं बैठा हूँ फिर भी तीन अंगुल पीछे कर रहा है तो निरने हो गया भगवान निरने कर दिया यदि धन उर्धर में देखा जाए बल पराक्रम में देखा जाए तो वो अर्जुन से कहीं स्रेष्ट करण थे ऐसा मेरा निरने नहीं है भगवान स्री कृष्ण ने इस बात से पुष्ट कर दिये बात पर चूकी करण बलवान थे पर दुर्यूधन जैसे अधर्मी का साथ दे रहे थे इसलिए अर्जुन की शक्ती बढ़ गई और अर्जुन ने करण को मार दिया दौनों में स्रेष्ट यदि योध्धा में देखा जाए तो करण स्रेष्ट है पर धर्म के विसे में बात किया जाए तो वो अधर्म से जुड़े थे करण और ये अर्जुन धर्म से जुड़े है तो धर्म से जुड़ा हुआ व्यक्ति ही स्रेष्ठ होता है तो अर्जुन स्रेष्ठ है